बड़ा बनने के लिए चाहे हमें कितना ही ऊपर उठना पड़े, लेकिन आखिरकार झुकना ही हमें बड़ा बनाता है, झुकना ही हमें बड़ा बनाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य वासुदेव मिश्रा आपके अपने channel Bhavishywani-Power Of The Lord में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का यह ज्योतिष का कार्यक्रम आप लोगों के लिए, मिथुन राशि वालों के लिए बेहद ही ज़्यादा खास कार्यक्रम साबित होने वाला है। जैसा कि आपने थंबनेल में स्पष्ट रूप से पढ़ ही लिया होगा कि कर्म और न्याय के दाता शनिदेव हुए सौ गुना ज़्यादा शक्तिशाली, अब खुल जाएगा आपकी बंद किस्मत का ताला। जी हाँ दोस्तों, कर्म और न्याय के दाता शनिदेव अपना नक्षत्र परिवर्तन कर चुके हैं। आपको बता दें, शनिदेव अपने मित्र राहु के शतभिषा नक्षत्र में प्रवेश कर चुके हैं और आने वाले साल 2024 के अप्रैल महीने तक इसी नक्षत्र में भ्रमण करते हुए आपको प्रभावित करेंगे। लाजमी है, यह प्रश्न तो आपके मन में जरूर उत्पन्न होगा कि शनिदेव का शतभिषा नक्षत्र में प्रवेश करना मिथुन राशि वालों के लिए कैसे फायदेमंद साबित होगा। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं, अभी वर्तमान समय में शनिदेव का जो गोचर है वह उनकी मूल त्रिकोण राशि में ही हो रहा है, यानी कि Kumbh राशि में। और निश्चित तौर पर जब भी कोई ग्रह अपनी उच्च राशि में, अपनी मूल त्रिकोण राशि में या फिर मित्र की राशि में गोचर करता है तो उसके बल में वृद्धि हो जाती है। वह ग्रह बेहद ही ज़्यादा प्रभावशाली, बलशाली बन जाता है। यह बात हर कोई जानता है। लेकिन दोस्तों, जब भी कोई ग्रह अपनी उच्च राशि, अपने मित्र की राशि या फिर अपने खुद की राशि में गोचर करते हुए जब वह ठीक इसी प्रकार से नक्षत्र में गोचर करता है, अपने खुद के नक्षत्र में, अपने मित्र के नक्षत्र में, तो उसके बल में सौ गुना ज़्यादा वृद्धि हो जाती है। ठीक इसी प्रकार से कर्म के दाता शनिदेव के ऊपर भी ऐसा ही देखने को मिला है। जी हाँ, शनिदेव अपने मूल त्रिकोण राशि Kumbh राशि में गोचर करते हुए अपने मित्र राहु के शतभिषा नक्षत्र में प्रवेश कर चुके हैं, जिसकी वजह से शनिदेव के बल में सौ गुना ज़्यादा वृद्धि हो चुकी है। तो ऐसे में दोस्तों, शनिदेव का जो शुभता है उसमें भी वृद्धि हो जाएगी। तो शनिदेव आने वाले साल 2024 के अप्रैल महीने तक कई प्रकार के सकारात्मक रिजल्ट देने के लिए बाध्य हो जाएंगे। वैसे तो शनिदेव को काल पुरुष की कुंडली में मुख्य रूप से विषाद यानी कि दुख का कारक ग्रह कहा गया है, लेकिन जब शनिदेव देने पर आते हैं तो छप्पर फाड़ करके देते हैं। तो दोस्तों देखिए, शनिदेव इनका जो यह नक्षत्र परिवर्तन है यह आपके लिए भाग्य स्थान में हुआ है, यानी कि गोचर कुंडली में आपकी राशि से नवम स्थान में, जो आपके भाग्य का स्थान होता है। सबसे पहले तो शनिदेव का यहाँ पर गोचर करना आपके भाग्य को जागृत करने का कार्य करेगा। अभी तक जो आपका भाग्य सोया हुआ था वह जाग जाएगा, और जब आपका भाग्य जागृत होगा तो आपको पता ही है इसका किस प्रकार से परिणाम आपको प्राप्त होगा। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर शनिदेव अष्टम भाव के भी स्वामी बनते हैं, तो भाग्य भाव में अष्टम भाव के स्वामी का तो गोचर करना उतना अनुकूल नहीं माना जाता, लेकिन शनिदेव का प्रभाव ही कुछ अलग है। यह पहले तो अपने मूल त्रिकोण राशि में गोचर कर रहे हैं, ऊपर से अब अपने मित्र के नक्षत्र में। तो ऐसे में दोस्तों आपके लिए जो सफलता के रास्ते हैं कार्य क्षेत्र में, उन सभी रास्तों को शनिदेव खोल देंगे। इस समय शनिदेव की कृपा से प्रमोशन के रास्ते खुलेंगे। आपकी मेहनत के अनुसार जो आपको परिणाम की प्राप्ति नहीं हो पा रही थी, वह परिणाम अब आपको मिलना चालू हो जाएगा। बड़े भाई बहनों की वजह से जो धन का नुकसान अभी तक आपको हो रहा था, उसमें भी आपको राहत मिलेगी। और संपत्ति के कारण अगर किसी रिश्तेदार के साथ, बड़े भाई बहन के साथ या फिर और किसी के साथ कुछ खटास उत्पन्न हो गई थी, वैचारिक मतभेद उत्पन्न हो गई थी, तो वह भी ठीक होता हुआ आपको नजर आएगा। उनके कब्जे में अगर आपका कोई संपत्ति फंसा हुआ था तो वह आपको मिल जाएगा। लाभ स्थान पर, इनकम के स्थान पर शनिदेव की दृष्टि का पड़ना आपकी जो इच्छाएं हैं, जो भी मनोकामना आपकी है, उसे पूरी कर देंगे। अगर आप कुछ भौतिक वस्तुओं को परचेस करना चाहते हैं अपने लिए, तो उसकी खरीदारी आप कर सकते हैं। भूमि, भवन, मकान, वाहन जैसी संपत्ति खरीदने के लिए भी समय अच्छा है। आय स्थान पर शनि की दृष्टि पड़ेगी, जिसकी वजह से न सिर्फ आपके लिए लाभ के अवसर खुलेंगे, बल्कि समाज में मान सम्मान और प्रसिद्धि की प्राप्ति होगी। इस समय शनिदेव आपके मूल्य को बढ़ा देंगे, यानी कि <clears throat> आप जो भी कार्य करते हैं उस कार्य की वजह से जब आपको समाज में मान सम्मान और प्रसिद्धि मिलती है तो आपका मूल्य बढ़ जाता है। ठीक ऐसा ही अब आपको अपने जीवन में देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपका किसी भी प्रकार का कोई व्यापार है, कोई नौकरी है जो बंद की कगार पर आ पड़ी थी, वह भी अब आपके लिए खुलता हुआ नजर आएगा, यानी कि पॉजिटिव हो जाएगा। इसके अलावा देखा जाए तो सरकारी पक्ष से भी आपको महत्वपूर्ण लाभ मिलने के प्रबल अवसर बने हुए हैं। तीसरे भाव पर शनिदेव की दृष्टि पड़ना अपने कारक भाव पर, मतलब इस समय आपके पराक्रम में वृद्धि करेंगी, आपको साहसी बनाएंगे, मेहनती बनाएंगे, आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हार्ड वर्क करेंगे, यह तो होगा ही होगा। साथ में दोस्तों, जो आपके दुश्मन थे, जो आपके पीठ पीछे आपके खिलाफ षड्यंत्र करते थे, उन उनका भी सफाया हो जाएगा। यानी कि या तो इस समय आपके दुश्मन शांत हो जाएंगे या फिर आपसे दोस्ती कर लेंगे। और दोस्तों, जो व्यर्थ के केस मुकदमे आपके ऊपर अभी तक लगे हुए थे, जिससे आप बाहर निकलना चाह रहे थे, लेकिन कोई ना कोई समस्या फिर भी खड़ी हो जा रही थी, तो समझ लीजिए अब आप उन केस मुकदमों से बाहर निकलेंगे। और वैवाहिक जीवन में तो मधुरता आएगी ही आएगी, साथ में विवाह के लिए भी बहुत अच्छे अच्छे रिश्ते आएंगे, जिसको लेकर के आप बहुत ज़्यादा परेशान थे, अब वह समस्या दूर हो जाएगी। इसके अलावा आपके जीवन में जो आपकी शिक्षा रुक गई थी वह फिर से मजबूत होनी प्रारंभ हो जाएगी। मन चाहे जगह पर एडमिशन लेना या फिर कोई प्रतियोगी परीक्षा आप क्लियर करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से शनिदेव का आशीर्वाद आपको मिलेगा। और रिलेशनशिप में, लव लाइफ के क्षेत्र में जो खटास उत्पन्न हो गई थी उसमें भी अब आपको सुधार होता हुआ महसूस होगा। संपत्ति बंटवारे को लेकर के जो समस्या थी वह भी आपके फेवर में आएगा। यानी कि <clears throat> इस समय लाभ के अवसर शनिदेव आपके लिए ज़बरदस्त तरीके से खोलते हुए नजर आएंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में या फिर विदेश जाने के लिए कोई पासपोर्ट, वीज़ा या फिर कोई और डॉक्यूमेंट्री से संबंधित प्रॉब्लम थी तो वह भी सॉल्व हो जाएगी। कुल मिलाकर के देखा जाए तो शनिदेव का यह नक्षत्र परिवर्तन इनकम के मामले में, लाभ आने के मामले में अत्यंत ही श्रेष्ठ साबित होगा। आपके जीवन में धन आने के नए मार्ग खुल जाएंगे, बिजनेस व्यापार में आपको तरक्की मिलेगी और काफ़ी हद तक वैवाहिक जीवन, पारिवारिक जीवन में भी खुशियों का आगमन होगा। <clears throat> फिर भी शनिदेव के इस नक्षत्र परिवर्तन प्रभाव को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए दो उपाय मैं आपको बताऊंगा, इन्हें अवश्य फॉलो कीजिए। सबसे पहले तो शनिदेव के मंत्र ओम सम शनिश्चराय नमः रोजाना 108 बार कीजिए। और दूसरा, शनिवार के दिन आप मजदूरों के बीच में जाइए, उनके साथ बातचीत कीजिए और कुछ नमकीन उन्हें खाने पीने को दीजिए। शनिदेव आपसे अत्यंत ही ज़्यादा प्रसन्न रहेंगे। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है जानकारी आपको पसंद अवश्य आई होगी। फिर मिलेंगे एक नए और ताज़ा एपिसोड में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।